हेलो एविवन नमस्ते सभी को और आज मैं आप लोगों को अपने जो मैंने पर्चेस की चीजें ऑनलाइन से तो वो कुछ मीशों से हैं कुछ फ्लिप कार्ट से हैं तो जो जहां से अच्छा मिलता है वहां से मैं लेती हूं तो मैंने कुछ चीजें ली हैं और वह काफी डिस्काउंट में इस टाइम पर मिल रही थी तो मैंने ली हैं और उनकी ओपनिंग मैं आप लोगों के सामने करने वाली हूं तो सबसे पहले यह हैं पहले मैं आपको दिखा दो कि कितने सारी यह बॉक्स क्यित तो की में आप लोगों को बताऊगे कि इनमें इनमें सबमें है क्या कितनी सारे एल पर प्राइजजый में और यह काफी रिजनेबल प्राइस पर मिल रहा था मुझे हलाकि इनकी MRP बहुत ज़ादा होती है पर काफी डिसकाउंट के साथ मुझे 130 इसी प्राइस पे मुझे मिला और यह है मैं आप लोगों को यह वीडियो दिखाने का परपस यह है कि काफी डिसकाउंट चल रहा है इस टाइम पे तो यह रहा यह बेवी पाउडर है बम्टम जो कि मैंने अपने बेवी के लिए और मैं खुद भी बेवी पाउडर ही यूज़ करती हूँ जब मुझे करना होता है तो मैं एक्जिमम टाइम पे मैं यूज़ नहीं करती पर बहुत ज़्यादा जब कभी बाहर जाना हुआ और फेस पे ओईलिंग होने लगती है ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट है यह यह आप देख रहे हैं यह ब्रांड है अराटा का अराटा बहुत नाम सुना होगा आप लोगो है अराटा का शैंपू जो की हाइड्रेटिंग शैंपू है मुष्यराइजेस एंड रिपेर्स डैमेज हेर्स को रिपेर करेगा यह और सबसे अच्छी बात है ना कि यह बहुत ही ज्यादा डिस्काउंट पे मिल रहा था इसकी एम आर्पी है 699 लेकिन यह मुझे 200 के तो मैं लेती गई लेती गई और एक साथ इतनी सारी चीजें ओर कर गई मैं क्योंकि डिस्काउंट पे सारी चीजे चल रही थी कि मुझे इंग्रीडियेंट पढ़ने का भी समय नहीं मिला और इसी इंग्रीडियेंट ना पढ़ने की वज़ा से क्योंकि आप प्रॉडक्त देखेंगे तो आपको दिख जाएगा इंग्रीडियेंट क्या है तो मंगाने के बाद मुझे पता चला कि यह जो प्रोडक्त है और यह तो यह हैं तो यह रहा यह है तो और राटा का ही है अनियन श्यम्पू और अनियन श्यम्पू आया यह देख लीजे के ingredients list मैं आपको बता रही हूं इसमें है आकवा है इकवा मिंस पानी ही होता है रही हो लेकिन इसके बाद आया sodium laura sulphate sodium laura sulphate है जिसकी वाज़े से मैं एक दम पशता रही हyim मुझे sodium laura sulphate means ऐसे लेस वाले कोई भी product मैं use नहीं करती हूँ और ये not returnable है तो अभी मुझे नहीं पता कि मैं इसका क्या करूंगी I don't know पर मंगा लिया तो मंगा लिया सारे ingredient पड़ लीजिए अच्छे से check कर लीजिए कि ये returnable है या नहीं है सारी चीजें देख करके ही आप order कीजिएगा और ये next जो है मेरा ये अब इसमें मेरा फेवरेट है sunscreen ये मैंने दो sunscreens ओडर किये थे क्योंकि ये भी बहुत अच्छी डिस्काउंट पे मुझे मिल गया और मुझे इतना पसंद है ये ब्रैंड क्योंकि एक बार मैं यूज़ कर चुकी हूँ तो पिछली बार मैंने काफी महेंगे प्राइस पे खरीदा था लेकिन इस बार ये मुझे 300 एंड संथिंग में दो पैक्स मिले हैं और ये 50 ग्राम 50 ग्राम के दोनों पैक है और इस का ये जो आप डेखेंगे न ये इसका शेप इतना ब्यूटिफुल है कि मैं बता नहीं सकती है अपो ये मुझे इसका शेप इतना प्यारा लगता है तो ये मुड़ी का संस््क्रीम है जो की ख्रेम करता है आपको के ये हाइडरेट इंग फ्लूइड है फ्लूइड संस्रीम है और विटमिन विटमिन ए और विटमिन सी से भरा हुआ है यह इसके अलावा हाई यूवी प्रोटेक्शन है नो वाइट कार्ट नो नॉन ग्रीजी है और पर मिल रहा था तो मैंने दो पैक और लिए दो पैक चलिए अगला प्रोड़क्ट देखते हैं अगला प्रोड़क्ट क्या है जो कि से भाइं यह दो इसको यह बोक्स बहुत बड़ा है और हाँ यह जो मैंने यह और किया ना यह फिलक ट्रब्स काट से मैंने ओर किया था इसलिए मुझे काफी ज़्यादध डेसकाउं पेमिला है उसमें डिसकाउं चलिए है तो ठीक है नेक्स्ट प्रोड़क्ट हमारा यह तो इसको हम कहां से उपन करेंगी यह कुछ समझ नहीं आ रहा है तो इस इस बोडी वोश और यह भी अराटा का है राटा का ही बोडी वोश है यह यहां पर लगा रखा है इन लोगों ने न तो समझ नहीं आ रहा यह अराटा का ही प्रोड़क्त है और 1% Salicylic Acid Body Wash अब इसमें सबसे अची बात क्या थी ना कि आपके जो पीट पे एकने हो जाते हैं इस एरिया में एकने हो जाते हैं जो कि मुझे भी अभी प्रॉब्लम हो रही थी इस चीज की इसके लिए मैंने यह वाला Body Wash मंगवाया था औ और Exfoliate and Reduce Body Acid यह देखें लिखा भी है यहां पर चोटी चोटी अक्षरों में लिखा हुआ है और इसके इंग्रीडियन्ट भी काफी अच्छे हैं प्यूरिफाइड वाटर हाला कि इसमें Sodium Laurel Sulfate भी है मैंने आपको बताया कि जल्दी जल्दी में मैंने और कर दिया लेक देखती हूं यूज करके मैं फर्स टाइम इसको यूज करने वाली हूं तो आप भी जब भी ऑडर करें तो यह सारी चीजें चेक करके अच्छे से कि आपको कौन से इंग्रीडियंट से अलर्जी है या फिर आपको कौन सा इंग्रीडियंट नहीं चाहिए अपने अपने अफिर चेक किया तो चली है कोई बात नहीं यह तो यूज कर सकती हूं चाहिए थायर्स नहीं है बिल्कुल भी मैं हानिकारक चीजें यूज नहीं करती लेकिन यह वाड़ी पे मैं यूज कर सकती हूं और करने वाली हूं क्योंकि बॉडी एकने का सवाल है और बेक मेरे एकने एकने थोड़े लग रहे थे ठीक है तो यह भी मुझे बहुत ही जादा डिसकांट पे मिला था यह भी मुझे सही सफल्द भा जाएक के रहे है दो शेंपू को यह भी में पेलाएक रहे है